की अध्यक्षता में हुई cabinet की बैठक में आज कई अहम फैसले लिए गए। केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने बताया कि किसानों के आर्थिक हितों को ध्यान में रखते हुए कोपरा की एमएसपी में बढ़ोतरी का फैसला लिया गया है। उन्होंने बताया कि मिलिंग कोपरा का एमएसपी तीन सौ रुपये प्रति क्विंटल और बॉल कोपरा के लिए दो सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल की बढ़ोतरी की गई है।
नरेंद्र मोदी जी की अध्यक्षता में आज cabinet और सीसीए की मीटिंग हुई। सीसीए की बैठक में आज कोपरा यानी कि नारियल की गरी के वर्ष 2024 के लिए एमएसपी निर्धारित किया गया है। किसानों के आर्थिक हितों को ध्यान में रखते हुए, जैसा मोदी सरकार ने पहले ही कहा कि लागत प्लस 50 परसेंट कम से कम देंगे, और मुझे कहते हुए प्रसन्नता है इस बार भी 2023 की तुलना में मिलिंग कोपरा का निर्धारित एमएसपी तीन सौ रुपये प्रति क्विंटल और बाल कोपरा का दो सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल बढ़ाया गया है।
उन्होंने ये भी बताया कि बिहार में दीघा से सोनपुर जिले के गंगा नदी पर छह लेन केबल ब्रिज बनाने का फैसला लिया गया है, जो कि इसे बयालीस महीने में पूरा किया जाएगा। उन्होंने बताया कि इसके, इस ब्रिज के नीचे से बड़े जहाज भी आसानी से आ जा सकेंगे।
दीघा से सोनपुर जिले के गंगा नदी पर छह लेन केबल ब्रिज बनाने का निर्णय लिया गया है। इसे 42 महीने में पूरा किया जाएगा। तीन हजार चौंसठ करोड़ रुपया दीघा से सोनपुर के बीच बनने वाले छह लेन ब्रिज जो गंगा नदी के ऊपर बनेगा, ये छह लेन केबल ब्रिज है, इसके निर्माण के लिए मंजूर किया गया है। इसमें बड़ी बात यह है कि इसके नीचे से बड़े जहाज भी पुल के नीचे से आसानी से आ जा सकेंगे और जो हमारा नेशनल वाटरवे नंबर वन है उस पर चलने वाले जहाज़ों की नेविगेशनल रिक्वायरमेंट को ध्यान में रखते हुए ही यह निर्णय किया गया है कि इसके नीचे से बड़े जहाज भी निकले ताकि वाटरवेज जिसको बल मोदी सरकार ने आकर दिया है, पहले एक भी नहीं था, अब 101 वाटरवेज पे काम चल रहा है। तो वहीं पर अगर मैं सड़कों की बात करूं नेशनल हाईवे की, तो 2013-14 में इसके लिए कुल बजट जब होता था तो 31,130 करोड़ रुपया होता था, जो अब बढ़ के दो लाख सत्तर हजार करोड़ रुपया हो चुका है।
केंद्रीय मंत्री ने मीडिया को संबोधित करते हुए यह भी बताया कि सड़क और परिवहन मंत्रालय से भी जुड़े फैसले लिए गए हैं, जो कि त्रिपुरा और असम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिसमें खोवाई से हरिना तक सड़क बनाने के काम को मंजूरी दी गई है। ये उत्तर त्रिपुरा को दक्षिण त्रिपुरा से जोड़ने का प्रयास है।
निर्णय जो है वो रोड सरफेस ट्रांसपोर्ट मंत्रालय से जुड़े हुए हैं।
और ये रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवेज के पहला निर्णय है जो त्रिपुरा असम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ये वाइडनिंग है two lane with paved shoulder बनाने की। ये खोवई से हरिना तक की सड़क है और त्रिपुरा में खोवई से हरिना तक के रोड को बनाने के लिए 2015 में घोषणा हुई थी। ये कुमार घाट से हरिना तक बनना था, लेकिन कुमार घाट से लेकर खोवई तक की रोड को अभी बनाने का काम चल रहा है। खोवई से हरिना तक के काम की आज मंजूरी दी गई है, जिस पे दो करोड़ रुपए खर्च होंगे और 25 महीने में इस काम को पूरा किया जाएगा। इस प्रोजेक्ट को पूरा होने पर असम और त्रिपुरा के बीच में परिवहन और सुगम हो जाएगा।
कुछ दूसरी अहम खबरें। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आज।